जब डिपेंड हो जाओ ना किसी के ओपर फिर फाइदे उठाते में कर भाई अब तो इसी बाते कर रहे है यार तू करता ही ऐसे कल तुने लास्ट टाइम पर इनसान नौई नहीं हो गया सुन पहले साड़े नो बजे तुने बोला तो नहीं बोला था तो भाई तुझे भी प इसमें बैग्राउंड नौईस नहीं आ रहे ना मतलब कि एर का ज्यादा है तो बोलेगा आर का नौईस नहीं आ रहे ना ज्यादा अब यह नहीं आ रहा है शांद बेढ़ जा जाए पना पैरलेली अपने वर्क कर रहो मैं अपलोड गरो ठीक है तुम लोग स्ट्रीम को आ गए लोग भाई साब तुने लाइफ कर दिया गया अब यह कहां चला गया हां लाइफ कर दिया हुआ है अब आधा वादा रही है दोनों के आ रही है के अपने विचा कनायूश अ मेरी भी आ रही हो गया ओ यार भाई मैंने स्ट्रीम जो है वह वह करी थी क्या बोलते हैं स्ट्रीम चेंज करी थी थोड़ी टाइटल वाइटल चेंज नहीं हो आ क्या देख तो खुद रेडी नहीं और मेरो को बोल रहा है मैंने रेडी किया लेकर नो दिखा पुराना ही रहा है मैंने चेंज किया वाई थापनेल टाइडल वापिस चेंज कर दे वापिस चेंज कर दे अभी कर दे कर दिया चेंज भाई कर दिया नाम भी चेंज कर रहा है लाइव इस डिले लाइव इस डिले लाइव इस डिले नहीं डिले नहीं है थोड़ी देर बची हुई है जैसे ही डिलीज होगा वैसे ही कर देंगे एंड बाकी योट्यूब लाइव जो है वो बहुत ही बढ़िया चल रहा है फिलाल के लिए तो मेरे को लाइव दिखा क्यों नहीं राबे मेरे एप में मुझे कैसे मालिम होगा यार मुझे को निगा मुझे आच चुक है नोटिफिकस्टन अंडेंशन हो बता तो दिया नोटिफिकस्टन आ गई है और यह और भाई तुम्हने थम्ने थम्ने चेंज करा आज तो 3030 सीरीज का वह है मेरे हाथ में ग्राफिक काड पकड़ाना चाहिए यह यार कम सकंब एक ग्राफिक काड तो एड़ किसने कुछ किया नहीं और मेरे को बोल रहे है यह बंदा उन्हें अभी अभी चेंज की हाट्रेक्स 3000 डिलीज लाइव यह क्या है यह चूरंगिरी अलेव बराबर है और वही का वाजी लोग आ गएक्या मैं मैं परलेली अपना काम कर रहा हु ठीक है ततलब तुम लोग स्ट्रीम समाल हो मैं पंद्र में रडी हो जाता हूँ ठीक है तुम किस बात का काम कर रहो भाई अरे भाई मेरा वीडियो अपलोड नहीं हुए मैं बिजित है यार मेरे को टाइम नहीं मिला मालूम है कौन सा वीडियो अपलोड कर रहो तुम आज अरे भाई तुमने जो कर रहा है पीसी वारे ने जो कर रहा है वही वाला कॉसी वीडियो भाई भाई ऑग्या भाई हमें भी नहीं मालिम भाई अबे मैं बोल रहा हूँ ट्रांजिशन चेंज कौन करेगा तू 15 मिट के लिए निकलेगा तो यही है ना स्ट्रीम तो यही पर स्टार्ट होगी न ब्रो किसने बोला यही पर स्टार्ट होगा ना स्ट्रीम अच्छ यह पर नहीं होगा तो यह पर नहीं होगा तो तो तोड़ दूँगा मैं देख ले भाई त्रीम स्टार्टेट फिंगर क्रॉस रटेख 3090 अंडर 1 लाक अंडर 1 लाक नहीं होगा वाई किसने बोला प्राइसिंगे अफन भाई वोल ले सकते हल्यू मैं आया बस 10 मटदे मिर को तुरंद बस अब्टलोड करके यह कावाजी क्यों इड़ दाल रहे भाई भाई पताने आचाना को बूच अड़िया उंदर माउसपैड बाइंग माउसपैड माउसपैड यार ग्राफिक काड लाँ जो रहा है यार पीसी वाले तुम्ने एंड़ी है तोड़ा ना क्यों भाई यार क्यों भाई मैंने कावाजी को कैसे फता लग जया या उसको भी मेल आया है अब बज़े ले रहा है अब नाम थो नाम भाई यह रहा है भाई क्या बात है भाई अरे वाई बात्यार मिल गया स्पॉंसर मिल गया मिल गया तो अगर तुम फिल्मोरा गो पे जाऊगे तो तुम काइंड अव मोबाईल के अंदर विडियो एटिंग कर सकते फिल्मोर आगो से, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर चेक आउट करना चाहते हो, स्पॉंसर्स को तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से चेक आउट कर सकते हो, and thank you for 100 रुपीज सूपर चैट, तेज भाई, I got Asus X570 Pro with Nvidia 2060 and Ryzen 7 3700X, वर्किंग क्या, स्वाइस है, क्या साजेशन, कोई चीज अपडेट करो, नहीं, आप कर सकते हो, कोई दिक्कत वली बात ने, 2060 अच्छा है, X570, Asus का भी अच्छा है, 3700X भी है, आपका अच्छा खासा हो है, तो अपडेट करने कोई जरूत नहीं है, हाँ, फ्यूचर में, अगर 30 सिरीज लगाना है, तो अपडेट 30 सिरीज में कर सकते हो, बागी तो कुछ कुछ जरूत नहीं है, अपडेट करने की, आसम है सब कुछ, आसम, और PC वाले, क्या-क्या, खायाल क्या है, यार, ये बताओ, क्या ख्याल है तुम्हारा, क्या-क्या आसकता है, आज ये बताओ, पहले, यार, मेरा तो, मेरा तो ख्याल यही है, ख्याल यह है कि, बंदे जो है, वो लॉंच करेंगे, सिर्फ टीन ग्राफिक कार्ड, PC वाले, 30-80 की नही फोटो लाँच हुई, और भाई, क्या लगता है, ओ भाई, तुमने देखा जो, जो पोस्ट प्रोडक्शन से पहले का सैंपल दिखाया गया, तो जो बिल्कुर पूरी ब्लैक PC भी थी, और उसके जो ब्लैक फिंस थे, और जो अभी फोटो लीग हुई है, जो तुम साहद से देख पारे, तुमने देखी नहीं वाली फोटो जो आई है, इसके अंदर क्रोम फिनिश एज़ेज बी हैं, तुम्हारे एडिस्कॉर्ड पे भारे ले दिखारे ले भारे गारे और जो आपने इस्टाटर्टकरा भारे बीटवे आजि ये वाली स्ट्रीम हैं, मतलई कि ये वाली जो अभी इवेंट हो रहा है, ये सारा वह वाला इवेंट है, और सभी वाले इसको, तुमने वे बुलाद को था है? कुछ धिल था स्पैसिफिक को मुझे जार आरा Jenser या बाइ वाई Jenser आ गए अराम थाइंग वॉाई नाइस, सी फॉटनाइट में रेड्रेसिंग आ गयी वाई लोग यहसज फॉर्टनाइट रे ट्रेसिंग ए कावा त्रांजिशन ने इंडे विजूर यहां इन pr गेमकें इंडना नी बह्त है PC वाले क्या लगऎ上 अगड़ी ही जिए रेट रेस्ज लग रहा हा ह। फॉल newspaper ग्णद माना खूड दो कीरो छोड़ विट दो अलिए भी इजब हो वी ओख मुंद्फ कितम डिए नीचरीं द श्ब आख शर रेतिती जविशे जेंन के लाइसे यह जो प्लाइसे जैंसे से से 5060 फक्रांट जैंसुम्स कछल किम बड्सेंस । प्लाइसे से खेंस तो को ले दो कि अ कि अपनन। फिश इप्स घ्टे लेस्ट इंजेज सोरे बज्सेंट जाने थे अप्समेजिज के अहुंश अगर उनिक्सेंट के अथने सुरेश इंजेट के ये बीजेजिए वह जग अज़ बनाद़ के लेख लेफ्लिजेज डडरेश्ड बेस्टेंट अच्छेश इस बर रहे बड़ाए का दो लिए आपको 50% से लिए इस सप्टेंबर, प्रश इसे आपके। लिए 100 विलियों गपोर्स गेमर्स विल इन सिंद्टीर विल्से एक्टिटिव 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 फुल फुल्स्क्रेण ट्रेंस अ थिपल्स्क्रेण ट्रेंस फुल्स्क्रेंस वाई साहाव, अक्तर लाइ वाई यह वाला फीचर देखो, ब्रोडकास्ट विब्चाम आटो फ्रेमिंग इस विर्चुल कामरा पर्सन ट्रैकिंग यू त्रैकिंग यू आटो वीचिता करें बाइड है क्या कर दाया यह रहाँ यू वाई यूचाम इस वाला नाटी हम ऺ्रॉटकास्ट अगर तुम कर दो मोड़कास्ट वाला वाली उनको फिर्ट नहीं को तुम जरूरत पर बेकावण के दूरद मारा बेकावण अपने चैन्य यूग प्रेस् looked including the same weiter प्रेस्सिmi ठर्वोड्री संग्सैखर वने with a blow dryer here and that distracting sound makes it very hard to understand what I'm saying but when I turn on noise removal in NVIDIA Broadcast you find it's completely gone and that thatolf-dry is still going riot yaz an NVIDIA Broadcast there's just not just awesome audio power there's some really exciting video feature as well let's take a look First up we have the ability to blur your background which you may notice that I need because I have a very cluttered and messy room but when I turn this background blur feature on all of a sudden I get this really classy effect and I can adjust the strength of that from low to high and everything in between or if I want I can actually replace the background altogether now I'm in a space station with the magic of AI it's that easy or if I want to jump into some gameplay I can remove the background altogether and jump into some Valorant and now I'm playing with a green screen effect without actually having to have one at home I don't have to play good but at least I can look good now sometimes when I'm video conferencing or doing a just chatting stream I want to zoom in to get a more personal connection with the audience but the problem is I bounce around so much it's easy for my head to get out of frame with the auto frame feature it's like having your own personal cameraman that follows you wherever you go I'm going to save it so if for example I wanted to reach over and grab my cool Valorant hat and show it to everybody it follows me every step of the way I just find a video broadcast I'm kind of tracking the subject the ability to remove distracting noise improve your background and keep yourself in the center of the frame are all awesome features in one app and I just can't wait for you guys to try it a new form of art has emerged from gaming called machinima artists are using game assets to create cinematics there has been tens of billions of views on YouTube most are shorts some are even recreating entire classic movies it's becoming a whole new art genre today I'm going to show you an app that will make these cinematics amazing it's called Nvidia Omniverse Machinima it's an app built on our Omniverse 3D workflow collaboration platform Omniverse is a universal design tool asset exchange with a viewer based on photorealistic path tracing the engine is designed to be physically accurate simulating light, physics, material, and artificial intelligence we have connectors for most third-party design tools like 3ds Max, Maya, Photoshop, Epic Unreal, Rhino, and many more the Machinima app brings in elements and assets from games and third-party collections like TurboSquid and lets you mix and compose them into a cinematic creators can use their webcam to drive our AI-based post estimator to animate characters drive face animation AI with your voice add high-fidelity physics like particles and fluids make materials physically accurate and then when done with your composition and mixing render film quality cinematics with your RTX GPU NVIDIA Omniverse Machinima beta in October sign up at nvidia.com slash machinima let me show you a demo we created in a few days we started with assets from Mountain Blade 2 Bannerlord you're gonna love this oh what's your name? what's your name? oh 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 कर दो दो उर्स अपैन गो झाले के अगले जैनी जाते हैं भ्हों उड़ात हैं जड़ात हैं ग्याज आग स्वाज इंधर उन्वेटेशर काई उल्सक्ट वन्याहाँ एर बार्टियर्सेकर टूर्न उल्सक्य काईए निर्चर उल्सक्रीश हैं व्रशमर व्रोर्वाग सकानल सकता। अक्षिकलशनल एक परास्टरिश्टाबस ौपूस इ meus तशक रेथ люблюष काी से ग समयरेख Corn Company कर व्रीनीरश्ट निन रेलाद़ कि पक्तम में भायसिये एही इसन एनिश इसांगान लुक बधिटें असांगानीम NVIDIA RTX is a full-stack invention. RTX starts with a brand-new GPU architecture, but it is so much more. It includes new engine tech and a bunch of new rendering algorithms. RTX is a home run. All major 3D APIs have been extended for RTX. RTX is supported by all major 3D tools. RTX tech is incorporated into all major game engines. There are hundreds of games in development. and thousands of research papers of new rendering and AI algorithms enabled by RTX. The RTX GPO has three fundamental processors. The programmable shader that we first introduced over 15 years ago, RT-Core to accelerate the ray triangle and ray bounding box intersections, and AI processing pipeline called TensorCore. TensorCore accelerates linear algebra that is used for deep neural network processing, the foundation of modern AI. AI is the most powerful technology force of our time. Computers that learn from data and write software that no humans can. The advances are nothing short of breathtaking. NVIDIA is doing groundbreaking work in this area. You might have seen our work in self-driving cars and robotics. Computer graphics and gaming will also be revolutionized by deep learning. Let me show you some recent works in the art of the possible. The first video is a generative adversarial network that has learned to synthesize virtual characters of any artistic genre, including photorealistic. Second is a neural network that animates a 3D face directly from voice. You require more Vespine gas. It's dangerous to go alone. Take this. The AI character can speak in any language, be any gender, and even rap and sing. Third is a character local motion of infinite number of positions. Imagine negotiating arbitrary paths and obstacles. The fourth is reconstructing 3D from video. Imagine the possibilities. Record video. Interact in 3D. This one is a deep learning model that learned the physics behavior of cloth animation. Finally, this deep learning model of ray tracing can predict colors of missing pixels, so that fewer rays need to be cast and fewer pixels need to be fully rendered. We can achieve orders of magnitude speedups. AI is starting to play a giant role in the future of computer graphics and gaming. The powerful Tensor Cores and RTX GPUs will let us do AI in real time. One of the first major AI computer graphics breakthroughs is DLSS. Here's the challenge. Real-time ray tracing is far more beautiful, but requires a lot more computation per pixel than rasterization. So the solution is to ray trace fewer pixels and use AI on Tensor Cores to up-res to super-res to a higher resolution and boost frame rate. DLSS took nearly two years of intensive research. We built a supercomputer to train the network. The DLSS model is trained on extremely high-quality 16K offline-rendered images of many kinds of content. Once trained, the model is downloaded into your driver. At runtime, DLSS 2.0 takes in low-resolution, aliased image and motion vector of the current frame and the high-resolution previous frame to generate a high-resolution current frame. I think DLSS is one of our biggest breakthroughs in the last 10 years. Take a look at these images of Death Stranding, the latest game by Kojima-san. DLSS is sharper than native 4K and created detail from AI that native rendering didn't even show. and the frame rate is higher. Reviewers have loved DLSS 2.0. They say its quality beats out native rendering and runs even faster. You can play at 4K without a performance hit. Tensor Core effectively gives RTX a 2x performance boost. Let's look at one frame trace of a game to see the processors of RTX in action. Adding ray tracing to games dramatically increases the computation workload. Using shaders to do ray traversal and object intersection reduces the frame rate. We added the RT Core, which reduces shader workload by 60%. RT Core offloads the shaders by doing the ray triangle and ray bounding box intersection calculations. Using the same methodology as Microsoft Xbox, the RT Core is effectively a 34 teraflop shader and Turing has an equivalent of 45 teraflops while ray tracing. Even with RT Core, the amount of time consumed is significant. So RT Core and shaders have to run concurrently. Even then, 20 milliseconds is only 50 frames per second and still a step back in performance relative to previous generations. This is where the Tensor Core and DLSS come in. Rendering to a lower resolution, then using AI and super fast Tensor Core to effectively double frame rate. Now you can get ray tracing, get high resolution, and high frame rate at the same time. That's the magic of the three processors of RTX. Turing was our first generation RTX GPU, combining ray tracing, programmable shading, and AI. The flagship Turing had a ton of processing power. 11 shader teraflops, 34 RT teraflops, and 89 tensor teraflops. Let me show you our new RTX GPU. Ampere is a giant leap in performance. Ampere does two shader calculations per clock versus one on Turing. 30 shader teraflops compared to 11. Ampere doubles ray triangle intersection throughput. Ampere's RT Core delivers 58 RT teraflops compared to Turing's 34. And Ampere's new Tensor Core automatically identifies and removes less important DNN weights. And the new Tensor Core hardware processed the sparse network at twice the rate of Turing. 238 tensorflops compared to 89. Ladies and gentlemen, NVIDIA's new Ampere GPU, our second generation RTX, 28 billion transistors, built on Samsung 8N NVIDIA custom process. All three processors double rates over Turing. A triple-double. It connects to Micron's new G6X, the fastest memories ever made. The days of just relying on transistor performance scaling is over. Yet Ampere is an incredible two times the performance and energy efficiency of Turing. At NVIDIA, we use every engineering lever to squeeze every drop of performance out of the system. From architecture, custom process design, circuit design, logic design, packaging, custom series I.O., memory, power, and thermal design, PCB design, software and algorithms. Thousands of engineers per generation. Billions of dollars. Full-stack engineering and extreme craftsmanship is the hallmark of our GPUs. Our performance, energy efficiency, and low power are all world-class. And real application performance highlights Ampere's new RT core. The more ray tracing is done, the greater the Ampere speedup. Ampere RT core doubles ray intersection processing. Its ray tracing is processed concurrently with shading. And Ampere can render cinematic images with motion blur eight times faster than Turing. Let's take a look at Ampere in action. At our kitchen GTC a few months ago, we showed Marbles, the world's first fully path-traced, photorealistic, real-time graphics. It was running on our highest-end Turing Quadro RTX 8000. Turing was doing 720p, 25 frames per second. Today, we're going to run an enhanced version of Marbles with even more special effects. and it is running at 1440p, 30 frames per second, over four times the performance. Ladies and gentlemen, enjoy Marbles at Night. A new day's springtime, MORBAN So get ready, it's a heavy struggle for yourself. So that's why we're going to listen to this art. बीटिफुल गेम गेम नहीं तो डेमो है ना भाई क्या खतरनाक है यार भाई अभी तो ये डेमो चल रहा है तो मैं बोल देता हूं आज के स्पॉंसर्स यानि के फिल्मोरा गो डिस्क्रिप्शन में लिंक है मुबाईल में डिटिंग करना चाहते हो यूट्यूब का करियर ब फिल्मोरा गो लिंक विल बें देस्क्रिप्शन गोचखाओट फिल्मोरा गो बंडर्शेर निक विल बें है देस्क्रिप्शन बरो येस नव बैक तो देवीडियो वह वह सब्छान कर फ्यों कर दो इसम आर्ट इस इस नो रचिंग्ती प्षरीज नो रैस्टेश्ट इंटार्ष सेशन और रिल तंड एस एक्ष़ी भंद हाई नहीं अगर गेम आ जाए लिकिन नी एना थिद्न अना चील aten वीए ड्रमिर, इनमिक, दिफ्जिषि-G. अουु刃 है, वीर बाल्ड़द्ध बालनिक. वमारे मेली दिए बाल्टतब झाली, जब वल्यव इसिक्राओ।। ही की खिर्सिकницेने अंगय, सकत्राद्टत लिए कर हुआ हुआ न्रिंग। DLSS 2.0 is doing the super resolution in AI denoising it just works you know it's not a bug for it this is a tech you can see dramatic visual quality jump of ampere marbles on turing runs at 725 fp मुझे बता है बता है अधार बटा हो मता है इसके लंग सुबब से वेट कर रहर रहु रहर रहा है बता है तो यार आप यार्ट इन्ट आर्चिन नहीं देख रहें गार्ट काम करती है बटो देखो worms have pushed PCIO and filesystems to the breaking points. CPUs copy files from disk and decompress the game image. This was fine when the storage system was zero, 50 to 100 MBRIs. Now with Gen 4 PCX and Solid State Drives, PCs can transfer data at 7 GBBIs per second, a 100 times faster. CPU across data to memory and decompressing game images is now the bottleneck. Decompressing data from 100 Mbps hard drives takes only a few CPU cores. However, decompressing from 7 Gbps SSDs on PCIe Gen 4 takes over 20 CPU cores. Today, we're announcing NVIDIA RTX I.O. with three new advances. New I.O. APIs for fast loading and streaming directly from SSD to GPU memory, GPU lossless decompression, and collaboration with Microsoft on direct storage for Windows that streamlines the transfer of data from storage to GPU memory. With NVIDIA RTX I.O., vast worlds will load instantly. Picking up where you left off will be instant. This is a very big deal for next-generation gaming. Let me show you Ampere in action in one of the most anticipated games of 2020, CD Projekt Red Cyberpunk. This trailer is called Scenes of Cyberpunk RTX. It shows ray-traced reflections, diffuse illumination, shadows, ambient occlusion, and DLSS. The new version of the SSD. The new version of the SSD is the counterpart. We are turned into the next version of the SSD. The new version of the SSD is the counterpart. The new version of the SSD for iOS is staring at its own. Now its darauf to see new members of the SSD. This game is extremely dangerous. Next. Level. Next. Level. सब्सक्राइब एफ यह फे व्यूर्च किए से चीज़ है अचलर एक में में एक में रख एक में में सिप्छिक करेंगा अचीज़ कर्का एक एक है Swiron uz CYBERPUNK!!! इफ टेले फिगर से वर्कक Therefore वोहू ̴̴̴̴̶̴̵̴̵̵̴̶̵̶̴̶̸̴̵̷̶̶̵̶̸̶̷̶̵̶̶̶̵̶̶̶̶̦̣̣̫̊̚̚ MPR बहुती बढ़िया बढ़िया ओसम बढ़िया है 90 Gb इस बढ़िया है गाँजी वाँजी था? बढ़िय। अभूश भाँजी बात यर पावर और से दून तरफ भी आरेमानोटीस करों यह थी थी नाइटी निचान फिलिशॉत MONSTERUS CHIP वक्रिंद। भॉप भॉप रहने वॉप भॉपॉ याइ वाइ ये वाइ ये क्या इव ईलियन टेखनोलोजी O.P. यार O.P. R.T.X. O.P. ...विनोगोद OP झोड़ोगाइद 2 रटेक्स बड़ो छैट में सारे आप विद्ध लेड़ोगज यह आध्याध्याष। वाई यह आडा थेड़ा पीसी भी दू बड़े काम की चीज है बेल कुल यह लो एंजिनिरिंगोछ बहुट कि दो है झाले को आपशार 1.2 को आपशार रहे और आपको आपको मेरा न्वीडिया कॉंटाक्त तक आपना एपको तक रोगरा इस्टों the Nvidia RTX 3080 I have one right here let me show it here ।बऑले क्यू जैनसेन नवाई ।बऑ शब रेफरेंस मोडल वो निकाला भी खास दो एव था उपते हैं इसा आए विछाए दिस वो अंके दरे लिए उशना है लुछ.. बगवानी अरिख आठर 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 सब्सक्राइश है यह करते हैं लाइश अब पालोब् Seg लाव शेलें ए lavoro एίनलेंपलें के लिए जिकति फिछ मुटों अडørा है के लिए नवह K creative देल्मी लुके भी जुप्स घंखने प् मुटाईंगन टत्ट लंडे गए फूल को पार के लाप्साप दीज Πे करतिते के बनुछ यूरिफे पूमे जाल राफुल टर।ल, जाला है रहां इर्क्प्वल chaपकिन हो करते लेफिम कि बनुछ जड़ी गुज के लेसे लेप्ट पारो औरे वोफ पूरे फजाला नचार्पकि कर बाक्थाइ स्वोफ पॉल्थू रंट हीसलिया व अनका सीव SJK, हम चर्रुब घ्यरया कि पॉल्थ देकीम यॉले और जॉले वोण झालाब टे एकल तो अॉल्ज तॉल्थू है कि जजुला यॉ भी figures, हम रसमाजिए और जिनको लगता था Airflow बेकार चीज़ होती हो तो देख लो NVIDIA ने किने रिसेर्च करे रिसेर्च करे रिसेर्च करें Ladies and Gentlemen, NVIDIA GeForce RTX 3080, our new flagship GPU, powered by Ampere, our second generation RTX GPU architecture. Incredible amounts of processing in the shader, RT ray tracing core, and tensor core for processing AI. 10GB of G6X, twice the processing power of 2080, and at the same price, starting at 699. अवेले सेटेबर शेवाला गेंग, अवेला जूलीया सेवra 970, 1070, 2070, वेले वेले हुगल. चरिए पपिलर." you gonna love the new rtx 3070 faster than the 2080 ti the Turing enthusiast GPU priced at 1200 dollars ladies and gentlemen 70 g-force rtx 3070 let me show it to you it's a work of art sweet spot the best graphics card 1070 by 980 ti with eight gigabytes of G6 RTX 3070 is faster than the $1200 cute cute but its power connector isn't it yes $499 $500 very cute the stars align as it did with Pascal and we get a giant generational leap Pascal was known as its PC is also hollow Pascal was a huge success it took the super family of Turing to meaningfully exceed Pascal on game performances without ray tracing with ray tracing turned on Pascal using programmable shaders to compute ray triangle intersections fell far behind Turing's RT core and Turing with ray tracing on reached the same performance as Pascal with ray tracing off on a technical basis what should I upload? a little bit a little bit and reflection and shadow artifacts are gone its time but gamers want more let me leave the video on the video what should I do? shhh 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 shC Ray Tracing, Shadows and Ambient Occlusion, DLSS 2.0 आइसाफ, 5-2-0 गाइस अभी वेट करना भी 30-90 भी होगा अभी वेट करना भी 30-90 भी होगा Activision put together this trailer if never before seen footage enjoy वेट करें गाइस नाएस अभी ये होगा आएसे अभी और भी 10-90 भी वेट करक्की होगा सिर्ष गुरिक वी लिए प्री टीर नमेंबर नोएम्बर में मैं नविल स्थ वाइलर कि एि वोड़ से इंविडिया we are making 4k movies rendering cinematics oh! TITAN!! RTX TITAN!! there is clearly a need for a giant gpu that is available all over the world so we made a giant ampere ladies and gentlemen the RTX 3090 What? 3090 3090 okay I thought it was TITAN No titan.. जब वहें लुगारी there is no titan a ferocious GPU a BF GPU Oh yes 3090 guys chat अब 3090 o P c'mon a like this video you guys don't like this oh boy how big he is oh 24 Gb Baj Baj It is a lot of kidney वह आप एफ। च्छी क्यांस आप आप एक वाग पक्याज्च फ्वात बिल्स हर व्यच्छी स्टिटाफ प्राविखस में इन्सेज्टेखस सेज्टेश करेज्ट नाम श्यान बाव भी एट कंप ay 8krence!!ень-e sentido अर्व अर्व्लाव जावालाय जावालाव जावालाव जड्एर्व गॉडिय टेयुरिख जावालाव भॉ थी एकेशस कि खिवेजरेखाँ ॏ आट्वॉ It will still be good quality तॉहाँ दी दॉहाँ आ घॉट ना यहाँ था ए दॉट गिस अप्रा एाइ दॉट नॉट एफन्ने इस ई तॉट इस इंग छॉट इस घ्यॉट इस भी विए? प्योटह न kafार, जो जूघ हम जूएटो राटो ज legislίले नागो झारी और बेम्ट रेम्टफोज काुमन कारई bile गज स गाइज 8K है 8K बट 8K भी DLSS है लेकिन DLSS के साथ भी 8K कमान गाइज 8K यार in the game night 10s स्ञा़िया निफ्टिस ये the future this is our greatest generational leap ever the second-generation NVIDIA RTX fusing programmable shading ray tracing and artificial intelligence gives us photorealistic graphics and the highest frame rates at the same time once the holy grail of computer graphics ray tracing is now the standard and Ampere is gonna bring you joy beyond gaming and video reflex to improve your response time and video broadcast turns ताव और्स अफूडर को झालिँ प्राइड तूडर प्रावल मेर। अनिवर्स्ट महीर प्राव तूममा तूस इन अन अनित मेरा का तूम्मेट। ऑ्रीप्र करिय। और रहें दोलाजा औरोगा जड़ी को हुझा है और लूए और लेक्षिति को साथ सब्सब्स करता से हैं लूम्स को में हैं, लूम्स वांटेक्स आणम है निवीज एक प्रिम क्या है जो आफ योसे एसे स्पेस्ट इस्ट आफ प्रिम अटल्स प्रिम्हेंगें इसर्वाइब अपीर मश्रस्ट सब्सक्राइब अब मैं जा रहो तुम लोग बग बग करो मैं निकल रही हैं फटाक से स्रीम बंद मत का दो मिट के रूख जा गाइस और चेक आउट करो डिस्क्रिप्शन में आज के सब्सक्रिप्शन में निकल रहे हैं जाएट के पहली बार मतलब कम आइट के में गेम खेल पाओगे 3090 के साथ एट के में हाला कि DLSS ON होगा बट स्टिल एट के में कौन खेलता है एट के में तुम्हारे पास 4K TV है या फिर 8K TV है 8K TV कितने का आता है पता है चार-पांस हजार टॉलर्स नहीं उससे जादा काता है कम ओन एट के पहली बार जनरेशनल इतना गैप एंविडिया ने सच में मैंटेर किया मुझे लगता है कि AMD कुछ नहीं लाने वाला AMD रेस्टराइजेशन परफॉर्मेंस में बीट कर लेगा या फिर क्लूरूर्स कर लेगा AMD को प्राइस इस वीडियो के बाद अभी जैसी तुम यह देखने वाले हो ना इसके बाद मा अभी एक हम लोगो की वीडियो आने वाली है जिसको ब्रीफ चाहिए इसके बाद वीडियो डलेगी और स्पांसर से हमारे फिल्मोरा गो बंटर शेयर की तरफ से अगर तुम पोन में वीडिय कर सकते हैं बाकि 3060 जिसको 3030 जाहिए 3060 आए गा तुम्हारा नवेंबर में तरिके अक्टोबर में 371 आठहे तो अनवेंबर क्या स्पास आएगा ऑकि 17k यह सालो लोग देखरे ले लेकिन ily लिग आ अब रीप्ले दे रहा है यार, इवन्ट तो कतम हो है, आर यू सीरियस भाई, सतरा सो लोग देखे है यार, काव, मज़ा आगा रहा है अब वर अब पाई, इवन्ट टी ती ती आई में आपको किड्नी देना वर्थित है यार, यार, वहली ग्रिल बोलते है न यह यह वाले में जो 10th generation जब लॉल, क्या बात कर रहे है तो गाइस इस बार तुम अगर लेने वाले हो 3070 स्वीड स्पॉट होने वाला है। इस बार कोई TI graphic card नहीं आने वाला है।